राधे राधे दर्शकों, मैं आपके एस्ट्रोलॉजर आर के मिश्रा आपका स्वागत करती हूँ हमारे यूट्यूब चैनल Graho ki chal में। दर्शकों, आज हम बात करने वाले हैं kanya love rashifal march 2024 कैसा रहने वाला है आपका प्रेम प्यार, क्या कुछ खास परिवर्तन होने वाला है मार्च के महीने में आपके लव लाइफ में, इन सारे विषयों की जानकारी हम आपको इस वीडियो के दौरान देने वाले हैं। साथ ही यदि आपका ब्रेकअप हुआ है, कोई आपको छोड़कर चला गया था या फिर आपको धोखा दे रहा था, तो वह पार्टनर आपकी लाइफ में वापस आएगा या नहीं, इन सारे विषयों की जानकारी हम आपको इस वीडियो के दौरान देने वाले हैं। चलिए बढ़ते हैं विषय वस्तु की ओर। उससे पहले हम आपको बताना चाहेंगे कि हमारे द्वारा दी गई जानकारी चंद्र राशि यानी कि मून साइन के अनुसार दी जाती है। यदि आप हमारे चैनल पर नए नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो पसंद आती है तो लाइक करिएगा। साथ ही यदि आपका कोई सवाल है ज्योतिष से जुड़ा हुआ तो कमेंट बॉक्स में आप अपना सवाल पूछ सकते हैं। चलिए बढ़ते हैं विषय वस्तु की ओर। दर्शकों, यदि आप सिंगल हैं और किसी अच्छे सच्चे पार्टनर की तलाश में हैं तो मार्च का महीना आपका यह सपना पूरा करने वाला है। आपकी लाइफ में ऐसा पार्टनर, ऐसा व्यक्ति आने वाला है जिसको देखकर, जिससे बात करने के बाद आपको लगेगा कि इससे बेहतर आपको जीवन में कुछ मिल ही नहीं सकता था। आप दोनों एक दूसरे को बहुत ज़्यादा पसंद करेंगे, विवाह के बंधन में भी बंध सकते हैं। इतना अथाह अनंत प्रेम का अनुभव आपको उस व्यक्ति के द्वारा होगा। अब हम बात करें उन जातकों की जो किसी से एक तरफा प्यार करते हैं। यदि आप किसी से एक तरफा प्यार करते हैं और चाहते थे वह व्यक्ति को अपनी भावनाओं के विषय में बताना, तो यह समय बहुत अच्छा है। आप अपने भावनाओं को उनसे व्यक्त कर सकते हैं और उनको यह जानकारी दे सकते हैं कि आप उनसे कितना प्रेम करते हैं। यह समय बहुत अच्छा है। प्रेम जीवन में बढ़ने के लिए यह समय काफ़ी अच्छा है। बात करें उन जातकों की जो लव रिलेशनशिप में है। यदि आप लव रिलेशनशिप में हैं और कन्या राशि के जातक हैं तो 12 मार्च तक स्थिति थोड़ी खराब रहेगी। आप दोनों के बीच में झगड़े होंगे, परेशानियां होगी, कलह कलेश मचेगा, आप दोनों एक दूसरे पे इल्जाम लगाएंगे, खूब लड़ाई झगड़े हो सकते हैं। किंतु 12 मार्च के बाद स्थिति सामान्य रहेगी। लेकिन उन लोगों के लिए जो लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप में नहीं है, जो लोग लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप में हैं उन लोगों के लिए यह संकेत है कि थर्ड पार्टी आप दोनों के रिलेशन के बीच में आ सकती है, जिसके वजह से आप दोनों एक दूसरे से दूर हो सकते हैं, ब्रेकअप की स्थिति का सामना करना पड़ सकता है। किंतु यदि आप लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप का सामना नहीं कर रहे हैं तो आपको कोई दिक्कत नहीं है। यदि आप पास में रहने वाले हैं, रोज मिल सकते हैं, तो इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। आप दोनों का रिश्ता अच्छा चलने वाला है, खूब प्यार मिलेगा 12 मार्च के बाद। किंतु 12 मार्च से पहले आपको सावधान रहना है। अब बात करें हम उन जातकों की जो नो कांटेक्ट में हैं। यदि आप नो कांटेक्ट में रह रहे जातक हैं कन्या राशि के, तो यह समय काफ़ी अच्छा है। आपके पार्टनर आपको कॉल मैसेज करने वाले हैं। यदि आपको छोड़कर किसी थर्ड पार्टी के साथ में चले गए थे तो वह आपके पास वापस आने वाले हैं। साथ ही वह आपसे विवाह करने के लिए बोल सकते हैं और आप दोनों एक दूसरे के साथ विवाह के बंधन में बंध सकते हैं। अब बात करें हम कन्या राशि में उन जातकों की जो मैरिड हैं। यदि आप मैरिड हैं तो 12 मार्च तक का समय बहुत अच्छा है। 12 मार्च के बाद हो सकता है कि आप दोनों एक दूसरे से दूर चले जाएं, जिसके वजह से आप दोनों के बीच में दूरी रहेगी और दूरी होने के कारण आप दोनों के बीच में झगड़े हो सकते हैं, मतभेद बढ़ सकता है, तनाव की स्थिति उत्पन्न हो सकती है। किंतु यदि आप एक ही घर में एक ही छत के नीचे रह रहे हैं तो आप दोनों के लिए परेशानी की बात नहीं है। दूरियां बढ़ने के कारण झगड़े हो सकते हैं, तो यहाँ पे आप लोग थोड़ा ध्यान दीजिएगा, दूर होने के प्रयास मत करिएगा ताकि आप दोनों के बीच में रिलेशन अच्छा चल सके। बात करें उन जातक की जो एक्स्ट्रा मैरिज अफेयर में है। यदि आप किसी के साथ विवाह उपरांत भी प्रेम संबंध में हैं, दर्शकों ऐसे तो कोई शौक से किसी के साथ प्रेम संबंध में नहीं जाता है, किंतु ग्रहों के प्रभाव हमारे जीवन में ऐसा होता है कि हमें वो करने पे मजबूर करता है जो हम नहीं करना चाहते हैं। यदि आपका राहु पीड़ित है, पंचम भाव से संबंधित है, सप्तम भाव से संबंधित है, अष्टम भाव से संबंधित है, तो ना चाहते हुए भर में व्यक्ति एक से अनेक प्रेम संबंध में फंसता है, विवाह उपरांत प्रेम संबंध में जाता है। यह सब खराब राहु के संकेत हैं। यदि आपका पंचम भाव पीड़ित नहीं है, आपका राहु का संबंध अष्टम द्वादश भाव से नहीं है, सप्तम भाव से नहीं है, तो आपके जीवन में ऐसे नकारात्मकता की कोई झलक देखने को नहीं मिलेगी। आप जानना चाहते हैं कि आपके साथ जो पार्टनर जुड़ा हुआ है वह कार्मिक है, सॉलमेट है, ट्विन फ्लेम है, या फिर आपकी कुंडली में कहीं प्रेम भंग योग तो नहीं है। इन सारे विषयों की जानकारी यदि आप हमारे द्वारा चाहते हैं तो हमारे वीडियो में चल रहे नंबर पर संपर्क करके आप जानकारी प्राप्त कर सकते हैं, अपने कुंडली का एनालिसिस करवा सकते हैं और जान सकते हैं अपने ग्रहों के बारे में, कहीं आपका ब्रेकअप का योग तो नहीं बन रहा है, या ब्रेकअप हुआ है तो क्यों हुआ है, ब्रेकअप जिससे हुआ है वह पार्टनर वापस आएगा या नहीं, थर्ड पार्टी के साथ में चला गया है तो क्यों गया है। इन सारे विषयों की जानकारी आपको एकमात्र इस नंबर पर कॉल करने पर मिल सकती है। चलिए बात करते हैं उन जातकों की जो विवाह उपरांत किसी के साथ प्रेम संबंध में रहते हैं। उनके लिए बहुत अच्छी स्थिति है। वह जातक कहीं घूमने जा सकते हैं, कहीं डेट पे जा सकते हैं, एक दूसरे को खूब प्यार करेंगे, कोई गिफ्ट देंगे, कोई तोहफा देंगे, जिसकी वजह से उनके पार्टनर बहुत ज़्यादा खुश रहेंगे। और आपके पार्टनर आपसे भी उम्मीद करेंगे कि आप उनको पूरा पूरा समय दें। समय न देने के कारण हो सकता है कि थोड़ी बहुत तकरार का सामना करना पड़े, किंतु यह समय आप लोगों के लिए बहुत अच्छा है। मार्च का महीना आपके जीवन में प्रेम अनंत उत्साह लेकर आने वाला है। दर्शकों, ये थी हमारी जानकारी kanya love rashifal march 2024 कैसा रहने वाला है। कैसी लगी आपको यह वीडियो हमको जरूर बताइएगा कमेंट करके। तब तक विदा दीजिए अपने ज्योतिष मित्र आर के मिश्रा को। फिर आऊंगे कुछ नया कुछ अलग लेकर, जिससे आपके जीवन में परिवर्तन लाया जा सके। राधे राधे।